Bokaro का ट्रेनिंग हॉस्टल मैदान है ये। यहाँ बहुत सारे खिलाड़ी, फुटबॉल खिलाड़ी यहाँ मौजूद हैं और जबरदस्त हो हंगामा हो रहा है। आखिर किस चीज को लेकर यहाँ हो हंगामा हो रहा है, कुछ कुछ टीमों को क्या बात हुई है, क्या नहीं हुई है, किस चीज के सिलेक्शन को लेकर ये विवाद है, आइए इससे जुड़ते हैं और जानते हैं कि ये हमारे साथ अभी भर्रा इलेवन फुटबॉल क्लब के सेक्रेटरी हैं, इनसे जुड़ते हैं और जानते हैं कि क्या मामला है यहाँ।
देखिए, मामला ये है कि यहाँ पे आज अचानक हम लोग को प्लेयर का जरिए से खबर मिला है कि संतोष ट्रॉफी का यहाँ पे सिलेक्शन ट्रायल रखा गया है, जबकि यहाँ कोई भी क्लब को इन्फॉर्मेशन नहीं दिया गया था कि यहाँ पे आज ट्रायल का डेट रखा गया है और बिना लीग का ये लोग जबरन आज अपना जलसाजी कर कर ये लोग आज सिलेक्शन का डेट रखकर सिलेक्शन करने का काम कर रहे थे। तभी हम लोगों को खबर मिला और हम लोग आके यहाँ पे रोकथाम किए, तो अभी लोग तत्काल के लिए रोक दिया गया है सिलेक्शन को, क्योंकि ये लोग बिना सिलेक्शन का ही 21 प्लेयर को ये लोग सिलेक्शन कर चुके हैं।
और वो लिस्ट जा चुका है।
ये लोग आज ये सब सिर्फ झोल फांस का काम कर रहे हैं और जालसाही वाला काम कर रहे हैं और खिलाड़ियों का मनोबल और खिलाड़ियों को करियर के साथ खेलने का ये लोग काम कर रहे हैं, जिसमें झारखंड फुटबॉल एसोसिएशन भी मिले हुए हैं और सेल एकेडमी भी इसमें मिला हुआ है। ये लोग पहले से ही सिलेक्शन 21 प्लेयर का कर चुके हैं और इसमें से 16 प्लेयर का ये लोग अपडेट भी कर चुके हैं। लिस्ट में ये लोग ऑल इंडिया फेडरेशन में ये लोग नाम भी डाल चुके हैं। जब हम लोगों ने इसका विरोध किया,
झारखंड के बच्चे हैं, झारखंड के बच्चे उस टीम में हैं जिसमें सेलेक्ट
हाँ, झारखंड के झारखंड के बच्चे हैं, जिसमें हमारा सेल एकेडमी Bokaro को नौ प्लेयर है, धनबाद के दो प्लेयर है, जमशेदपुर के हैं, रांची के प्लेयर हैं और हमारे जो Bokaro के Bokaro के बारह क्लब के हैं। जबकि पिछले बार लीग के दौरान लीग के दौरान लीग मैच के दौरान ही SAIL academy football club out हो चुका था लीग मैच में और हम लोगों ने पिछले बार चैंपियन हासिल किया था, जिसमें हम लोग Bokaro लीग का पिछले बार का चैंपियन रह चुके हैं। हमारा एक भी प्लेयर को ये लोग सिलेक्शन में लेने का काम नहीं किया है और ना ही कोई भी इंफॉर्मेशन दिया गया है कि
मतलब बिना ट्रायल के इन लोगों ने सिलेक्शन कर दिया और भेज दिया।
हाँ, बिना ट्रायल का ही ये लोगों ने सिलेक्शन भी कर दिया है। अभी कुछ लड़का आए हुए रांची से जिसका लिस्ट में नाम है, उनसे हम लोगों ने बात किया कि आप आपको मालूम है कि आपका ट्रायल में नाम नहीं, हम तो पहली बार अभी तो आए हैं, फर्स्ट हम आए हैं ट्रायल पे और हमको मेरा नाम कैसे चला गया हमको नहीं मालूम है।
और लिस्ट भी
तो इस तरह का ये लोग खिलाड़ियों का और बाकी प्रतिभा खिलाड़ियों का ये लोग मनोबल को तोड़ने का काम कर रहे हैं और उसको करियर से खेलने का काम कर रहे हैं। तो इस तरह का कामों को इस पर जांच, उच्च न्यायालय पर जांच होना चाहिए।
Bokaro जिले का जो एसोसिएशन है, फुटबॉल एसोसिएशन, वो ऐसा कर रहा है क्या?
हाँ, उसमें वो भी मिले हुए हैं, वो लोग भी मिले हुए हैं, क्योंकि
उसमें सिर्फ एक ही आदमी मिले हुए हैं जो सेक्रेटरी है Bokaro जिला फुटबॉल एसोसिएशन के, महेंद्र प्रसाद जी, वही मिले हुए हैं सेल फुटबॉल एकेडमी का सुभाष रजक जी से
क्या नाम है उनका? वो मिले हुए हैं उसमें। अच्छा, और मिलकर ये सभी खेल कर रहे हैं, मतलब खेल खेल के साथ खेल हो रहा है, बच्चों के भविष्य के साथ खेला।
मिल के ये जालसाजी करके इक्कीस आदमी का लिस्ट बन चुका है जी। बच्चों का भविष्य के साथ खेला जा रहा है। Bokaro में कोई ट्रायल नहीं, और जिस लड़का का सिलेक्शन है उस लड़का को भी पता नहीं है कि मुझे संतोष ट्रॉफी का सिलेक्शन मेरा हो चुका है।
यही मैं कहना चाहता हूं कि Bokaro डिस्ट्रिक्ट के फुटबॉल एसोसिएशन का जो सेक्रेटरी बने हुए हैं एडक का, का महेंद्र प्रसाद जी वो वो बाकी और किसी पदाधिकारी जो वो लिस्ट में नाम दिए हैं किसी को कोई सूचना नहीं है और वो मनमानी करके मिलके दोनों आदमी मिलके और पूरे संतोष ट्रॉफी का लिस्ट बना चुके हैं और वो इक्कीस आदमी का लिस्ट भेज चुके हैं।
Bokaro के एक भी लड़के का सिलेक्शन नहीं है।
और आज दिखावे के लिए पूरे झारखंड से जगह जगह से प्लेयर को बुलाए हैं जो उन लोग का Bokaro को ही जानकारी नहीं है बारह क्लब का।
और Bokaro को ही जानकारी नहीं दिया गया।
सबसे बड़ी दुर्भाग्य की बात यह है कि Bokaro में इतने फुटबॉल सेल एकेडमी बहुत नामी क्लब है, उसके अलावा भी बारह क्लब ऑलरेडी Bokaro में है और इतने प्रतिभा वाले खिलाड़ी है, उन लोगों में से एक भी खिलाड़ी हमारे लीग के और पिछले साल हम लोगों ने अपने खेल से Bokaro में चैंपियनशिप हासिल किया है लीग का।
हाँ हाँ। पिछले साल आप लोगों ने दिखाया भी था।
उसके अलावा भी हम लोगों के एक भी प्लेयर को प्लेयर को या मेरा क्लब हो या और ग्यारह क्लब के जो इसमें लीग में हिस्सा लिए थे, उन लोगों में से भी किसी एक खिलाड़ी को भी लोगों ने सिलेक्शन करने का काम नहीं किया। सेल एकेडमी सिर्फ बाहर के लड़कों को लाकर और वो लोग से पैसा लेकर सिलेक्शन करके वो लोगों को संतोष ट्रॉफी खिलवा कर वो लोग को लाइफ को बनाने का काम कर रहा है। और हमारा Bokaro जिला में सेल एकेडमी रखकर हमारे जिला के लड़कों को लाइफ के साथ खेलने का काम कर रहा है।
कुछ बच्चे भी हैं बहुत दूर दूर से आए, इनसे जानते हैं क्या उम्मीद लेकर आए थे आप? क्या उम्मीद लेकर आए थे बाबू? कहाँ से आए हैं?
उम्मीद ट्रायल देने का लेकिन यहाँ तो ट्रायल ही नहीं दिया जा रहा है। बोल रहा है कि दो वैक्सीन दो डोज चाहिए।
अच्छा,
तो वो तो हम लोग को पता नहीं था पहले भी।
नहीं डोज चाहिए वो तो मान लीजिए डोज आप ले लेंगे, लेकिन आपको बताया गया जो ट्रायल होता है उसमें बुलाया गया था?
और नहीं हम लोग को लड़का के द्वारा आज पता चल रहा है कि ट्रायल होने वाला है।
नहीं बुलाया गया था, आज पता। अच्छा अच्छा, आप कहाँ से आए हैं?
हम लोग Bokaro के ही हैं। पिछले बार हम लोग चैंपियन रह चुके हैं Bokaro जिला लीग में।
ये चैंपियन टीम के खिलाड़ी है, लेकिन इन्हें ही पता नहीं कि इनके अपने जिले में ट्रायल हो रहा है, उसके सिलेक्शन भी हो गया और इन्हें कहा गया कि आप वैक्सीन नहीं लिए इसलिए आपको नहीं बुलाया गया। क्या आप भी उस टीम में शामिल थे?
हाँ हाँ उसी टीम से हैं।
मतलब ये सारे लड़के जितने आप देख रहे हैं पीछे खड़े हैं, सभी उस टीम में शामिल थे, लेकिन आज मायूस हैं कि इनके साथ जो खेल हुआ है वह बहुत ही गलत हुआ है और इस खेल को लेकर ये लगातार आवाज उठा रहे हैं और इनका साफ-साफ कहना है कि जब तक ये जो सिलेक्शन करके यहाँ से लोगों को भेजा गया उस कमेटी को, उस टीम को भंग नहीं किया जाता है तब तक ये नहीं मानेंगे और हो सकता है तो ये कानूनी कार्रवाई पर भी उतारू होंगे।